करते हुए योग आसन प्राणायाम आदी करते हैं तब इसका पूरा लाव होता है तो मैं आपको आपकी जिंदगी के लिए छोटे छोटे कुछ चार नियम बताना चाहता हूं और ये चार नियम का पालन आप सब करिए मैं आपको विनम्रता पूर्वक लेकिन विश्वास से क कि ये चार नियम का जो भी पालन करेगा जिंदगी में बीमारी और रोग उसको कभी आएंगे नहीं परम पुझनिये स्वामी रामदेव जी खुद 40-45 साल से इन चार नियमों का पालन करते हैं आप भी अगर ये पालन करेंगे तो बहुत आच्छा होगा मैं भी करता हूं म आपको बताना चाहता हूं स्वामी जी पालन करते हैं मैं करता हूं हमारे लाखों योग सिक्षक करते हैं और इन नियमों का पालन करने से हमको इतना लाब हुआ है कि कभी बीमारी आती नहीं पंद्रे साल से मैंने हर बार मेरा बीपी चेक किया नॉर्मल है शुगर नॉर्म नॉर्मल है, कॉलिस्ट्रोल नॉर्मल है पिछले पंद्रे साल में कभी सर्दी जुकाम भी नहीं हुआ, गला भी नहीं बैठा, कभी हॉस्पिटल नहीं देखा, कभी डॉक्टर के पास नहीं गए, क्योंकि जरूरत नहीं पड़ी और वो जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि हम निरोगी हैं, स्वस्थ हैं, ये निरोगी और स्वस्थ होने के लिए, आयुरवेद की एक छोटी सी जानकरी आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ, आयुरवेद में ये कहा गया है, कि कि किसी भी व्यक्ति को निरोगी होना है तो अपने जीवन में तीन बातों का ध्यान रखे अपना वात पित और कफ तीनों का संतुलन रख़े वो तीन तरह के दोश है हमारे शरीर में वात पित कफ आपने सुना होगा ये त्री दोश आधारित शरीर है जब वात बहुत बिगड जाता है तो 80 से जादा रोग आते हैं जब पित बहुत बिगड जाता है तो लगबग 46 से 50 रोग आते हैं और जब कफ बिगड जाता है तो 28 रोग आते हैं और वात पित कफ तीनों बिगड जाएं तो 148 रोग आते हैं सरदी खासी जुकाम से लेकर और कैंसर तक जो आखरी रोग माना जाता है ये सब वात्पित कफ के बिगणने का खेल है तो इस देश के आयुरवेत चिकितसा के सबसे महान लोगों में से कुछ नाम आप जानते हैं जैसे चरक रिशी जैसे शुशुर्त रिशी ऐसे एक रिशी हुए बागवट बागवट रिशी ने एक पुस्तक लिखी है उसका नाम है अश्टांग हिर्देम और एक पुस्तक लिखी है उसका नाम है अश्टांग संग्रहम इन दोनों पुस्तकों में उन्होंने साथ हजार नियम बताए हैं उन में से चार बताता हूं अच्छे लग और कफ को संतुलित रखने के लिए अब वात्पित कफ तीनों एक साथ आपके संतुलित रहे तो उसके लिए पहला नियम है खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना ये पहला नियम है आप बोलेंगे ये तो बड़ी मुश्किल बात है खाना खाते ही पानी पीते हैं हम तो सब के सब और बिना पानी पीए खाना ही नहीं खाते कई लोग तो खाने से ज़्यादा पानी पीते खाना कम खाते हैं पानी ज़्यादा पीते ये खाना खाने के बाद पानी कभी भी नहीं पीना क्योंकि महर्शी बागवट कहते हैं भोजन अंते विशम वारी माने भोजन के अंत में पानी पियो तो जहर के पीने के जैसा है इसलिए वो कहते हैं कभी भी खाने के तुरंद बाद पानी मत पियो अब आप मुझे पूछोगे क्यों नहीं पियें? कारण बता दो कारण में बताना चाहता हूँ सरल भाशा में हम जब खाना खाते हैं तो पेट में सारा खाना इकठा होता है पेट में एक इस्थान होता है उसको हम कहते हैं जठर संस्कृत में हिंदी में जठर कहते हैं अंग्रेजी में उसको एपिगेस्ट्रियम कहते हैं हिंदी में कुछ लोग उसको आमाशय भी कहते हैं ये जठर छोटा सा इस्थान है आपके पेट में ना भी है ना उसके लेफ्ट साइड में बाईं तरफ छोटा सा इस्थान है सारा खाना आपका इसी स्थान पर आता है जो भी आप खाते हो रोटी चावल दाल सबजी दूद दही कुछ भी खाओ सब कुछ जठर में आता है अब जठर में जैसे ही खाना इकठा होता है तो उसमें आग जलती है और उस आग को कहते हैं जठर अगनी मिला के बोल देते हैं जठर अगनी आप जैसे ही खाना खाते हो पेट में जठर में अगनी जलती है वो अगनी खाने को पचाती है और अगनी खाने को ऐसे ही पचाती है जैसे रसोई घर की अगनी खाने को पकाती है आपके रसोई घर में आप अगनी जलाओ उसके उपर दूद रख दो दूद में थोड़ा चावल डाल दो, अगनी जब तक जलती रहेगी, खीर तब तक बनती रहेगी, आप घर में अगनी जलाओ, उसके उपर पानी रख दो, उसमें डाल डाल दो, डाल की पकने की क्रिया तब तक चलेगी, जब तक अगनी जलेगी, ऐसे ही पेट में होता है, जैसे ही आप सोई घर में खाना पकाते हैं, वैसे ही पेट में भी खाना पकता है, इसी को हम पचने की क्रिया कहते हैं, अंग्रेजी में उसको डाइजेशन कह देते हैं, तो आपने खाना खाया, पेट में अगनी जल गई, अब वो खाने को हजम करेगी, पचाएगी, अब मुझे एक पानी पी लिया, बरफ मिलाया हुआ पानी पी लिया, फ्रिज का पानी पी लिया, क्या होने वाला है, अगनी जलेगी की बुझेगी, अगनी के ऊपर पानी डालो, तो अगनी और पानी की दोस्ती नहीं हैं, दुश्मनी हैं, पानी अगनी को बुझा देता है, तो आपने ख पड़ा पड़ा सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना सौ से जादा विश पैदा करेगा और वो सौ विश आपकी जिंदगी को नरक बना देंगे और जिंदगी भर आप बीमार पड़े रहेंगे आपको मालूम है कई लोग कहते हैं मुझे पेट में बहुत गैस बनती है ये गैस उनी को बनती है जिनका खाना हजम नहीं होता कोई लोग कहते हैं कि मुझे पेट में जलन होती है ये जलन उनी को होती है जिनका खाना पचता नहीं कोई कहते हैं कि मेरे पेट में एकदम गुम हो जाता है फूल जाता है ये सब वो लक्षण है जब खाना पचता नहीं तो ख खाना खाते ही पानी मत पियो समझ में आया फिर आप बोलोगे कितनी देर तक नहीं पिये कम से कम एक घंटे तक एक घंटे बाद पानी पियो आप बोलोगे जी एक घंटा क्यों ये जो अगनी जलने की क्रिया है ये लगवग एक घंटे तक ही चलती है पेट में उसके बाद अगनी अपने आप शान्त हो जाती है उसके बाद पानी पी लो तो खाना अगर दस बजे खाया तो ग्यारे बजे पानी पी ओ ग्यारे बजे खाया तो बारे बजे पी ओ बारे बजे खाया, तो एक बजे पीओ, एक घंटे बाद पानी पीओ अब आपके मन में ये सवाल आ सकता है, कि खाना खाने के पहले पी लें क्या? हाँ पीलो, 40 मिनट पहले पेट भर के पानी पीलो 10 बजे खाना खाना है, 9 बज के 20 मिनट पे खूब पानी पीलो, जितना पी सकते हो 11 बजे खाना खाना है, 10 बज के 20 मिनट पे पीलो, खूब पानी पीलो, 40 मिनट पहले आप और एक सवाल पूछ सकते हो, कि अच्छा ठीक है, खाने के बाद पानी तो नहीं पीएंगे कुछ और पी सकते हैं क्या पानी को छोड़ कर तो उसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं कि खाने के तुरंत बाद अगर पीना है तो दही की लसी पीओ मठा खाने के बाद अगर तुरंत पीना है तो फलों का रस पीओ गन्य का रस पीलो संत्रे का रस पीलो मुसम्मी का रस पीलो अनार का रस पीलो अब आप कोगे ये सब महंगी महंगी चीज़ें बता रहे हैं गन्य का रस, संत्रे का रस, अनार का रस पैसे तो है नहीं तो सबसे सस्ता रस है नीबू का ही रस पीलो शिकंजी बना के पीलो वो तो सबसे सस्ता है तो खाना खाने के बाद या तो दही की लसी पीओ या रस पीओ और एक तीसरी चीज है दूद पी सकते तो खाने के तुरंद बाद पीना है तो दही की लसी या मठा खाने के तुरंद बाद पीना है तो कोई फल का रस खाने के तुरंद बाद पीना है तो दूद पानी एक घंटे बाद पीओ और अगर एक बाद ध्यान रखो तो अच्छा है कि सबेरे खाना खाते हैं जिसको हम ब्रेकफास्ट कहते हैं नाश्ता तो फलों का रस पीना अच्छा दुपैर को खाना खाएं तो लसी और मठा पीना अच्छा और रात का खाना खाएं तो दूद पीना अच्छा जो लोग इस नियम का पालन कर सकते हैं जिन्दगी में कभी भी असी रोग उनको नहीं हो सकते वादपित्तकफ तीनों ही इस एक छोटे से नियम से संतुलित रहते हैं तो ये पहला नियम मैंने आपसे कहा दूसरा नियम एक और है और वो नियम ये है कि पानी कभी बी पियो घूट घूट भरके पियो जैसे गरम चाय पीते है, गरम काफी पीते है गरम दूद पीते हैं एक-एक घूट भरके एक-एक सिप करके ऐसे ही पानी पीने की आदट डालो ये मुँ में एक बार गिलास लगा लिया गटा-गट उसको खाली कर दिया ये तरीका गड़ बड़ एक घूट पानी दो घूट पानी एक बार में उतना ही पीओ आप बोलोगे ये क्या चक्कर है बात ऐसी है कि एक-एक घूट पानी जब हम पीते हैं तो मुँ की लार पानी के साथ मिलकर पेट में अंदर जाती है और ये जो मुँ की लार होती है ये छारी होती है और पेट में हमेशा अमल बनता रहता है तो एक घूट पानी पिया मू की लार इसके साथ अंदर गई दो घूट पिया और जादा गई बार-बार लार अंदर जाएगी तो छार पदार्त पेट के अमल के साथ मिलेगा पेट में अमल बनता है मू में लार छार ही ये होती है तो ये छार को अमल में मिला दिया जाए और ये अच्छे तरीके से मिलकर पेट में जाए तो कभी भी कोई व्यक्ति के पेट को अमलता नहीं होती एसिडिटी नहीं होती और पेट में अमलता नहीं होती तो रक्त में अमलता नहीं होती और जिनके रक्त में अमलता नहीं होती उनकी जिन्दगी में कभी भी वात पित कफ के असंतुलन की इस्थती पैदा नहीं होती इसलिए पानी घूट घूट करके पीना मैं आपको एक छोटा सा मेरा अब्जर्वेशन बताता हूँ परीक्षन आप भारत देश में या दुनिया में कहीं भी जाओ मनुश को छोड़ कर पशू पक्षियों को देखना शुरू करो वो पानी कैसे पीते हैं किसी चलिया को पानी पीते हुए देखो किसी पक्षी को पानी पीते हुए देखो वो चोंच के एक बूंद में के बराबरी पानी उठाता है एक बार में एक बूंद पान दिलेगा फिर थोड़ी देर चोंच चलाएगा फिर पियेगा फिर दूसरी बूंद लेगा फिर चोंच चलाएगा फिर पियेगा फिर तीसरी बूंद एक-एक बून पक्षी पानी पीता है कुत्य को पानी पीते हुए देखो चाट-चाट के पानी पीता है शेर को पानी पीते हुए देखो चाट-चाट के पानी पीता है जितने जानवर चाट कर पानी पीते है जितने पक्षी एक-एक घूट पानी पीते है किसी भी पक्षी और किसी भी जानवर को डाइबिटीज नहीं है किसी को अर्थराइटिस नहीं है कोई पक्षी ओवर्वेट नहीं है कोई पशू ओवर्वेट नहीं है वो सब स्लिम और ट्रिम है क्योंकि वो इतने होशे आ रहे हैं कि पानी चाटके पीते हैं या घूट-गूट करके पीते हैं अब मुझे यह हैरानी होती है कि यह पशू पक्षियों को कौन सिखाता है वो अपने जन्म से यह ज्यान सीख के आते उनका कोई गुरू नहीं है उनका कोई विद्याले नहीं है उनके कोई प्रसिक्षन शिविर नहीं लगते फिर भी उनको इतनी अकल है कि पानी घूट घूट पीना और हम ये मनुष जिनके इतने गुरू इतने विद्याले, इतने कॉलेज सीखने वाले, सिखाने वाले और हम मूर्खों के मूर गटा गट गटा गट पानी पीते रहते तो पानी पीने का तरीका बदल दो घूट घूट भरके पानी पीओ ये दूसरा नियम है तीसरा नियम है कि जिन्दगी में कितनी भी प्यास लगे ठंडा पानी कभी मत पीओ बरफ डाला हुआ पानी, फ्रिज में रखा हुआ पानी, वाटर कूलर का पानी, जिसका तापमान बहुत कम है, ये कभी मत पीना, क्यों? क्योंकि शरीर आपका गरम है और पानी ठंडा है, अब होता क्या है वो मैं समझाता हूँ सरल भाशा में, पेट तो गरम है, अब इसमें ठंडा पानी डाल दिया आपने, तो अंदर जगडा होता है, और जगडा क्या होता है? या तो पानी पेट को ठंडा करेगा, या पेट पानी को गरम करेगा, अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया, तो पेट के ठंडा होते ही हिरदय ठंडा होता है, हिरदय के ठंडा होते ही मस्तिष ठंडा होता है मस्तिष के ठंडा होते ही आदमी ठंडा होता है और आदमी ठंडा होते ही राम नाम सत्य होती है आपको मालूम है जब शरीर ठंडा पड़ जाता है तो घर में भी नहीं रखते निकाल के बाहर सड़क पे रख देते जो घर आपने बनाया अपनी महनत से शरीर के ठंडा पड़ते ही निकाल बाहर करते हैं उस घर में से और फिर चिलाने लगते हैं लेके जाओ, जल्दी लेके जाओ इसको जला के आओ माने ठंडे शरीर की इज़त नहीं है तो ठंडा पानी क्यों पी रहे हो भाई बंद कर दो कोई जानवर ठंडा पानी नहीं पीता कोई पक्षी नहीं पीता तो आप ये ठंडा पानी पीना बंद करो, सादा पानी पीना शुरू करो और गर्मी के दिनों में बहुत अगर आपको तकलीफ है तो मिट्टी के घड़े का पानी पी लेना फ्रिज का और बरफ का नहीं पीना ये तीसरा नियम है और चौथा और आखरी नियम है कि आप सबेरे ही सबेरे जब सो कर उठते हो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँख खुल गई तो पहले दो तीन गिलास पानी पीलो उसके बाद आप टॉयलेट में जाओ उठते ही पानी पीओगे तो दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आँट को साफ करता है और जैसे ही बड़ी आँट की सफाई होगी पेट पे दबाओ पड़ेगा और आप संडास घर में जाएंगे दो तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता इसलिए सुबह सुबह उठते ही पेट साफ होना जरूरी और उठते ही पानी पियोगे तो मू की जो लार है वो पानी के साथ मिलकर अंदर जाएगी सुबह पेट में एसिड की मात्रा जादा होती है इसलिए लार का पेट में जाना बहुत जरूरी है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत जरूर है ये चार नियम है आयुरवेद के पहला नियम खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना दूसरा नियम पानी को हमेशा घूट-घूट भर के पीना तीसरा नियम कभी भी जिंदगी में ठंडा पानी नहीं पीना और चौथा और आखरी नियम सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात, पित, कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात, पित, कफ संतुलित है उसके जीवन में बीमारी नहीं आती है और जो बीमार नहीं पढ़ते हैं वो स्वस्थ और तंदृस्थ और सुखी रहते हैं उनकी जिंदगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा बचता है आपको शायद मालूम है या नई एक साल में हम जब बीमार पढ़ जाते हैं भारतवासी तो साल का करीब छे लाख करोड रुपया हमारा खर्च हो जाता है उन बीमारियों का इलाज करने इसलिए इतना पैसा फाल्तू में हम खर्च करें हर साल छे लाख करोड ये बहुत बड़ी रकम है इस से बहतर ये है कि हम बीमार ही नहीं पढ़ें और स्वस्त रहें सुखी रहें और ये छे लाख करोड का जो खर्चा हम करते हैं बीमार पढ़ने पर अक्सर ये ऐलोपैथी की दवाएं खाने में खर्च होता है और जो एलोपैथी की दवाएं हम खा रहे हैं जैसे परसीटामोल, बेरालगन, बूटाजोन, आक्सिफिन बूटाजोन, एस्पिरिन, डिस्पिरिन, नोवालजिन ये सब ऐसी खराब दवाएं हैं जो दुनिया के देशों में 20 साल पहले बंद हो चुकी है भारत में धडले से बिक रही हैं और हमको बीमारियों से ज़्यादा गंबीर बीमारियों में फसा रही है ज़्यादातर दवाएं जो आप खाते हो वो किड्नी खराब कर देती हैं, लीवर खराब कर देती हैं आंतों में घाओ कर देती हैं, विकलांगता आ जाती है दवाएं हैं जो काम की हैं बागी सब बेकार की दवाएं हैं उन बेकार की दवाओं को खा कर हम छेला करोड खर्च करते हैं ये बहुत दुख और अफसोस की बात है और ये छेला करोड का खर्चा समाज के वो लोग करते हैं जिनको जिन्दगी में हर समय अपना आर्थिक इस् किसी का घर बिख जाता है, किसी का खेत बिख जाता है, किसी के घर के गहने गिरवी रख जाते हैं, किसी को करज लेना पड़ जाता है, किसी को करज लेकर दुबारा करज लेना पड़ जाता है, मैंने इस हिंदुस्तान में पिछले पंदरे साल के प्रवास में देखा, कि विदेश में चला जाता है क्योंकि अक्सर ये दवाएं बनाने वाली कमपनियां विदेशी होती है तो हम 6 लाग करोड़ खर्च करें अपने खून पसीने की कमाई का उससे अच्छा ये है बीमार ही ना पड़ें दवा खाने की जरूरत ही ना पड़ें तो हम सुखी रहें दवस्त रहें तो योग प्रणायाम करें चार नियमों का जीवन में पालन करें बहुत आसान है आपके लिए